असलाम अलेकुम विवर्स कैसे हैं आप सब आला ताला सब को अपने अपसु अमान में रखे आज मैं आपके लिए एक बॉर्डर का डिजाइन लेके आई हूँ आईए बनाना शुरू करते हैं यहाँ पर इसे बीट की तरह से बनाएं जैसे पहले बनाते हैं पहले भी बनाना बताया है आपको इस तरह से यह देखिए इस तरह से इसको यहाँ पर फिक्स करेंगे वान टू थ्री फूर यह देखिए थ्री बीट्स बन गए इसके बाद टू का चैन बनाएंगे और यहाँ पर इसे इस पैस देखिए यह देखिए फिर वान टू थ्री फूर फाइव का चैन बनाएंगे यह देखिए फिर वान टू थ्री फूर दुबारा से फाइव का चैन बनाएंगे और यह जो स्टेच है इसमें इसको ऐसे फिक्स करेंगे लूप की तरह से ऐसे फिर वान टू थ्री फूर फाइव दुबारा से फाइव का चैन बनाएंगे यहाँ पर इसे थोड़ा गेप देखिए फिर इसको यहाँ पर फिक्स करेंगे इस तरह से यह देखिए इसके बाद वान टू टू का चैन बनाया गेप दिया जैसे यहाँ पर गेप दिया है इसी तरह से यहाँ पर गेप दिया इसके बाद वन टू टू ट्री फॉर फॉर का चैन बनाया फिर यहाँ पर बीट बनाया इस तरह से यह देखिए वन टू ट्री फॉर का चैन बनाएंगे इसी तरह से थ्री बीट्स जैसे पहले बनाएंगे इसी तरह से थ्री बीट्स बनाएंगे वन टू ट्री फॉर यह देखिए फिर वन टू का चैन बनाया फिर गेब दिया इस तरह से फिर वन टू ट्री फॉर का चैन बनाया दुबारा से इसी तरह से थ्री बीट्स बनाएंगे यह देखिए यह देखिए फ्रेंड्स इस तरह से थ्री थ्री बीट्स बनाएं हमने बीच में स्पेस दिया आए अभी फिर से यहां पे स्पेस आएगा टू का चैन बनाएंगे इस तरह से फिर यहां पे वन टू ट्री फॉर फाइव का चैन बनाया हमने फिर दुबारा से वन टू ट्री फॉर फाइव का चैन बनाया यहां पे लूप बनाया इस तरह से जैसे पहले बनाया था यह देखिए फिर वन टू ट्री फॉर फाइव का चैन बनाया फिर यहां पे थोड़ा आगे फिक्स किया यह देखिए इस तरह से फिर यहां पे वन टू का चैन बनायेंगे थोड़ा इस पेस देंगे यह देखिए इस तरह से फिर यहां पे थिरी बीट्स बनायेंगे जैसे यहां बनाये हैं इसी तरह से यह फर्स्ट रो है इस डिजाइन की पूरी इसी तरह से बनेगी टू रोस का डिजाइन है यह मैं कंप्लीट कर लूँ फिर आगे आपको बताती हूं यह देखी फ्रेंट्स फर्स्ट रो हमने कंप्लीट कर लिए अभी सेकेंड रो बनाएंगे यह देखी फ्रेंट्स अब यहां पे हम 12 का चैन बनाएंगे 12 का चैन बनाने के बाद यह जो बीच में लूप हमने बनाया है इसमें इसको फिक्स करेंगे इस तरह से फिर वन टू थ्री का चैन बनाएंगे फिर यहां पे हम डबल क्रोशे स्टेच से टू स्टेच बनाएंगे यह देखिए इस तरह से फिर वन टू थ्री का चैन बनाएंगे इस गेप में इसको एसे फिक्स करेंगे यह देखिए इस तरह से यह पेटल बनेगी फिर दुबारा से वन टू थ्री का चैन बनाएंगे इसी गेप में ऐसे डबल क्रोशे स्टेच से टू स्टेच बनाएंगे फिर वन टू थ्री का चैन बनाएंगे इसको यहाँ पे फिक्स करेंगे इस तरह से वन टू थ्री का चैन बनाएंगे इसी तरह से टू स्टेच इस डबल क्रोशे से बनाएंगे यह देखिए फिर वन टू थ्री का चैन बनाया यहाँ पे इसको फिक्स करेंगे अब यह देखिए फ्रेंड्स थ्री पेटल्स बनी हमारे पास वन टू थ्री do थ्री थ्री पेटल्स का फ्लावर वनेंगे प।ै यहा पी हम 12 का चैन बनाएंगे वन तो थ्री फॉर फाईव सीक्स सेवन एट नाइन टैन इलेवेवन त्वेल नाइनड्स द्रेंगे यह जो इन दोनों में से बीछ में जो इस स्पेस है यह देखिए यहाँ पर इसको फिक्स किया फिर दुबारा से 12 का चैन बनाएंगे यह देखिए 12 का चैन बनाने के बाद यह जो यहाँ पर लूप है जिसे पहले बनाया है इसी तरह से इसमें फिर से फिलावर बनेगा इसको यहाँ पर इसे फिक्स करेंगे यह देखिए इस तरह से फिर यहाँ पर थिरी का चैन बनाएंगे और फिर से यहाँ पर वैसे ही पैटल्स बनेगी जैसे यहाँ पे बनाई है हमने इसी तरह से यह पूरी रो कम्प्लेट होगी टू रोस का डिजाइन है यह इसी तरह से बनता जाएगा जैसे यहाँ पे बनाया है फ्लावर इसी तरह से यहाँ पे भी फ्लावर बनेगा यह मैं बना लूँ फिर आपको दिखाती हूँ यह देखिए इस तरह से ऐसे फ्लावर बनेगा ऐसे ही यह पूरा डिजाइन आगे बढ़ता जाएगा बहुत खुब्सुरत डिजाइन लगता है यह टू रोस का डिजाइन है आराम से जल्दी से बजाता है और दिखने में बहुत अच्छा लगता है यह देखिए इस तरह से